हे दोस्तों टोप फाइफ इंगी चनल पर आपका स्वागत है बाजी राओ मस्तानी, पदमावत और गली बॉय के टाइम रनवीर सिंग इतने ज़्यादा पॉपलर हुए थे कि उस टाइम रनवीर सिंग की कई नई फिल्में अनाउस की गई थी ऐसी ऐसी फिल्में अनाउस हुई थी कि लग रहा था कि रनवीर सिंग आने वाले काफी टाइम तक बॉल यूड पर रूल करेंगे लेकिन फिर 83 जैस भाई जोरदार और सरकस के फ्लॉफ होनी की वज़ह से रनवीर सिंग की पॉपलर्टी काफी डाउन हो गई और इसी वज़ह से पिछले कुछ सालों में रनवीर सिंग की जितनी फिल्में अनाउस हुई थी वो सभी की सभी फिल्में लगभग बंध हो गई है हाँ डॉन 3 के बारे में मैं अभी ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता लेकिन इसके इलाव बाकी फिल्में या तो बंध हो गई है या फिर उन फिल्मों से रनवीर सिंग को बाहर कर दिया गया है तो आज की इस वीडियो में हम रनवीर सिंग की उन फिल्मों के बारें बात करेंगे जो ओफिशल अनॉस्मेंट के बाद बंध हो गई है पदमावत के बाद डाइटर संजलीला भंसाली ने अनॉस किया था कि वो रनवीर सिंग के साथ एक और फिल्म करने जा रहे हैं जिसका नाम होगा बैजु बावरा 1952 में भरत भोसन और मिना कुमारी की इसी नाम की एक फिल्म आई थी जिसे काफी पसंद किया गया था और कहा जा रहा था कि संजलीला भंसाली इसी फिल्म को रिमेक करने जा रहे हैं जिसमें रनवीर सिंग के साथ आलिया भट और नयंतारा लीड रोल में नज़र आएंगी लेकिन उसके बाद खबर आई कि भंसाली बैजु बावरा को नहीं करेंगे बनकि वो सलमान खान के साथ एक फिल्म करेंगे जिसका नाम होगा इंसाल्ला लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि ना ही बैजु बावरा बनी और ना ही इंसाल्ला इन दोनों फिल्मों के बंध होने के बाद भंसाली ने आलिया भड के साथ एक फिल्म की जिसका नाम था गंगुबाई काठियावाडी तो रनवीर सिंग और भंसाली की बैजुबावरा बंध हो गई है नमबर चार तक्त 2018 में करन जोहन ने तक्त फिल्म को अनाउंस किया था जिसे वो काफी बड़े लेवल पर सूट करने वाले थे एक हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म होने वाली थी जो मुगल एमपायर पर बेजड होती और इसलिम में रनवीर सिंग को दारा सिकोह की रूल के लिए साइन किया गया था उसके इलावा विकी कौसाल आलिया भड करीना कपूर अनिल कपूर भूमी पेड़नेकर और जानवी कपूर को भी साइन किया गया था फिल्म की लोकेशन की तलास सिस्टार्ट हो गई थी लेकिन फिर पैंडमीक और कुछ कॉंटर वर्सीस की वज़ा से करन जोहन ने सिलिम को बंद कर दिया तक्त फिल्म के बंद होने के बाद करण जोहन ने रनवीर सींग और आलिया भड को रॉकी रानी में साइन किया जो 2023 में रेलीज होई थी जैसा कि आप सब जानते हैं कि संकर अन्यान का रिमेक बनाने वाले थे जिसमें उन्होंने रनवीर सींग को साइन किया था लेकिन जैसे ही रिमेक की खबर सामने आये अन्यान की प्रोडुशन ने कम्पलेन किया कि अन्यान की राइड उनके पास है और उन्हें संकर को स्रिप डारिक करने के लिए रखा था और इसी वज़ा से वो अन्यान का रिमेक नहीं बना सकते हैं उसके बाद संकर ने कहा कि कहानी उनकी थी और वो जिस तरह से चाहें अन्यान की कहानी को यूज कर सकते हैं। बात मदरा साइकुर तक चली गई और इसी वज़ा से ये रिमेक फिल्म बंध हो गई। इसके इलावा कई लोगों ने इसके रिमेक के उपर आवाज उठाई थी कि अन्यान का रिमेक नहीं बनना चाहिए और खास करके रनवीर सिंग के साथ क्यूंकि लोगों को लग रहा था कि साथ रनवीर सिंग विकरम की तरह एक्टिंग नहीं कर पाएंगे। तो यहीं कुछ क की सुनिंग जून में स्टार्ट होने वाली थी लेकिन फिर कुछ आपसी मद्भेदों की वज़ा से परशांद वर्मा और रनवीर सिंग की ये फिल्म बंद हो गई सोचो अपरेल में फिल्म की खबर आई रनवीर सिंग फोटो शूट के लिए हैदराबाद गए लेकिन फिर कुछ हुआ और ये फिल्म बंद हो गई तो रनवीर सिंग और परशांद वर्मा की ये फिल्म भी नहीं आएगी सक्तिमान फिल्म अभी बंद नहीं हुई है लिकिन इसलिम से रनवीर सिंग को बाहर कर दिया गया है अभी फरवरी के महिने में खबर आई थी कि सक्तिमान के मेकर्स रनवीर सिंग से सक्तिमान की रोल के लिए बात कर रहे हैं लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद रनवीर सिंग का एक फोटो वारेल हुआ जिसे सक्तिमान की ग्रेटर मुकेस खन्ना काफी नाराज हो गए और उन्होंने कहा कि रनवीर सिंग सक्तिमान का रोल नहीं करेंगे। वैसे इसके इलाव भी उन्होंने बहुत कुछ कहा है लेकिन कहने का मतलब यहीं है कि रनवीर सिंग सक्तिमान का रोल नहीं करेंगे। सक्तिमान के ना उसमेंड फरवरी 2022 में हुई थी और आज करीब 30 साल हो गया है लेकिन अभी तक कोई नई अपडेट नहीं आई है। सच कहूं तो मुझे नहीं लगता कि सक्तिमान फिल्म बन सकती है। बाकि देखते हैं आगे क्या होता है। तो आप रनवीर सिंग की इन बंद हुई फिल्मों के बारे में क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें। अपने दोस्तों के साथ भी फेस्बूक, वर्टसप, टुटर पर जरूर शेर करें। और चैनल को सब्स्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।